Hello दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको sleeveless boat neck kurti cutting करना बताएंगे सिर्फ दो मीटर कपड़े से। देखिए, दो मीटर कपड़े को हमें उल्टा जमाना है और कपड़ा हमने ये फोर लेयर में जमाया है, यानी चार फोल्ड में कपड़ा है हमारा। जितना हमें कपड़े को यूज़ करना है उतना ही हमने इसे फोल्ड किया है और बंद वाली साइड इसकी मैंने अपनी तरफ रखी है और ऊपर की तरफ से हमने कपड़े को लाइन ड्रॉ करके सीधा कर लिया है। तो सबसे पहले इसमें हम बोट नेक कुर्ती के हिसाब से लंबाई के निशान लगाएंगे। आर्म होल का निशान मैंने साढ़े सात पर लगाया है और कमर का निशान मैंने साढ़े चौदह इंच पर लगाया है और हिप का निशान मैंने इक्कीस इंच पर लगाया है। उसके बाद जितना हमें टोटल लेंथ रखना है उसमें हमें दो इंच चाक फोल्डिंग के लिए प्लस करना होगा। तो यहाँ पे मेरी टोटल लेंथ थी बयालीस इंच और मैंने उसमें दो इंच प्लस किया है चाक फोल्डिंग के लिए। उसके बाद हम इन सभी निशानों को सीधा सीधा मार्क कर लेंगे। देखिए, इस प्रकार से स्केल से सीधा सीधा मार्क कर लेंगे। उसके बाद हम इन निशानों पर हमारे जो भी फिटिंग वाले नाप हैं उनको रखेंगे। तो देखिए, यहाँ पर हमने सभी निशानों को सीधा सीधा मार्क कर लिया है जितने हमने निशान लगाए थे कुर्ती में। उसके बाद हमें यहाँ पे बोर्ड नेक के अकॉर्डिंग अपना शोल्डर रखना है। तो शोल्डर जितना भी है उसका हाफ रखेंगे। जैसे चौदह इंच शोल्डर था तो मैंने उसका हाफ सात इंच लिया है और नीचे की तरफ भी हमें सात इंच पर ही निशान लगाना है और उसके बाद उससे पीछे हम ऐसे एक इंच पर एक निशान और लगाएंगे। उसके बाद हम इन दोनों निशानों को ऐसे ऊपर की तरफ शोल्डर से मिला देंगे। ये हमारे आर्म होल के दोनों निशान हैं जो कि हमने बोट नेक कुर्ती के अकॉर्डिंग लगाए हैं। देखिए, ये दोनों निशानों को हमने मिला दिया है। उसके बाद यहाँ पर हम चेस्ट का निशान लगाएंगे। चेस्ट यहाँ पर चौंतीस इंच था, चौंतीस का वन फोर्थ होता है साढ़े आठ इंच, तो मैंने उसमें हाफ इंच की लूजिंग डाली है। उसके बाद मैंने निशान लगाया है नौ इंच पर। उसके बाद हम यहाँ पर दो इंच एक्स्ट्रा लेंगे इस तरह से। देखिए, यहाँ के निशान हमने लगा लिए हैं। उसके बाद हमें कमर के लिए निशान लगाना है। तो कमर थी यहाँ पर बत्तीस इंच, तो बत्तीस का जो वन फोर्थ होता है वो होता है आठ इंच। मैंने हाफ इंच की लूजिंग डालते हुए साढ़े आठ पर निशान लगाया है और यहाँ पर भी मैंने दो इंच एक्स्ट्रा लिया है।
उसके बाद हमें हिप की मार्किंग करना है। हिप था यहाँ पर छत्तीस इंच, तो मैंने यहाँ पर हाफ इंच उसमें लूजिंग डाल के साढ़े नौ पर निशान लगाया है और एक इंच एक्स्ट्रा लिया है। तो देखिए यहाँ पर साढ़े नौ लिया है तो नीचे भी हम साढ़े नौ इंच ही लेंगे स्ट्रेट कुर्ती बनाने के लिए और एक इंच एक्स्ट्रा निशान लगाएंगे। देखिए निशान हमने लगा लिए हैं। अब इन सभी निशानों को हम मिलाएंगे। ये जो चाक वाले हमारे निशान हैं इनको हम बिल्कुल सीधा सीधा मार्क कर देंगे नीचे तक। ये जो दोनों हमारे चाक के निशान हैं इसे हमें बिल्कुल सीधा सीधा नीचे तक मार्क कर देना है। अब ये जो हमारे फिटिंग के निशान हैं उसे हम ये गोलाई वाले हिस्से को अंदर की तरफ करते हुए ऐसे मिलाएंगे, हिप से लेकर कमर तक और फिर कमर से लेकर चेस्ट तक। देखिए इस तरीके से गोलाई देते हुए हमने ये मार्किंग कर दी है। अब ये जो मार्जिन वाली लाइन है इसे भी हम आपस में मिला देंगे, जैसे मैं वीडियो में मिला रही हूँ। बोट नेक kurti cutting का सबसे आसान तरीका मैंने इस वीडियो में बताया है, जिसे देखकर आप आसानी से kurti cutting कर सकते हैं। देखिए उसके बाद हमें यहाँ पर हाफ इंच इस तरीके से निशान लगाना है और निशान को ऐसे मार्क कर देना है। अब यहाँ पर जब आर्म होल जितना भी है उसका हम ऐसे इंची टेप रखते हुए हाफ करेंगे, ऐसे हाफ करते हुए यहीं से हमें गोलाई देना है और ये जो डाउन किया था हाफ इंच उसमें ही हमें मिला देना है। ये फ्रंट आर्म होल और ये हमारा बैक आर्म होल, दोनों आर्म होल्स के हमने यहाँ पे गोलाई दे दी है। आप देख पा रहे होंगे वीडियो में, और किस प्रकार से दी है ये भी हमने आपको डिटेल में बताया है। उसके बाद हम यहाँ पे गले की चौड़ाई लेंगे बोट नेक के अकॉर्डिंग साढ़े चार इंच, और लंबाई में भी मैं इसे साढ़े चार इंच ही रखूँगी इस तरीके से। थोड़ा हम बोट नेक में भी डीप नेक चाहते हैं और इस तरीके से एक बॉक्स बनाकर तैयार कर लेंगे साढ़े चार बाय साढ़े चार का, और इस तरह से हम उसमें गोलाई दे देंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारा गोलाई हमने दे दिया है गले की, और यहाँ पर we cut देना है हमें, तो हम आधा इंच का यहाँ पर we cut दे देंगे और हाफ इंच यहाँ पर हमें इस तरीके से शोल्डर को डाउन करना होगा। देखिए इस तरह निशान लगाते हुए हमने शोल्डर को मिला दिया है गले से। यहाँ पर हमारा शोल्डर भी डाउन हो चुका है। अब हम इसे कट कर लेंगे। हमारी मार्किंग तो हो चुकी है कुर्ती की, अब हम इसकी कटिंग करेंगे। जैसे हमने निशान लगाए हैं हमें एज it is निशान पर ही कटिंग करना है, कोई भी एक्स्ट्रा मार्जिन लूजिंग वगैरह नहीं लेना है, क्योंकि हमने कुर्ती में पहले ही मार्जिन वगैरह ले ली थी। अब हम फिटिंग के निशान पर कट लगाएंगे। जितने भी यहाँ पर निशान है हमारे फिटिंग के, देखिए हमने सभी निशानों पर कट लगा लिए हैं। उसके बाद हम बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट को अलग-अलग करेंगे इस तरीके से। देखिए इस प्रकार से हमने अलग-अलग कर दिया है फ्रंट पार्ट को और बैक पार्ट को, और हम वापस से इसे वैसे ही सेट कर लेंगे अच्छे से मिलाते हुए। अब ये जो फ्रंट वाले आर्म होल की एक्स्ट्रा वाली मार्जिन रहती है जो हम फ्रंट छांटते हैं, अब हम उसे कट करेंगे जितना हमने निशान लगाया है।
देखिए निशान के अंदर ही हमें उसे कट करना है, एक्स्ट्रा कपड़ा उसमें नहीं लेना है और यहाँ पर एक कट और लगा लेंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने मार्जिन भी कट कर ली है। अब हम इस पार्ट को वैसे ही जमा देंगे वापस से। इस तरीके से हमारी स्लीवलेस बोट नेक kurti ki cutting यहाँ पर हमने कर ली है और बहुत ही आसान तरीके से। अगर आपको ये kurti cutting का वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें।